5G phone के नाम पे आपको सिरफ HD plus display दी गई है भाई भूल जो full HD plus वगेरा तो ये है हमारा OPPO brand और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनी स्मार्टफोन की display की तो आपको बता दूगी Redmi के अंदर हमें 6.67 इंचिस की full HD plus super AMOLED display दी गई है जो की 120 Hz के refresh rate को spot करती है और वहीं दूसरी तरफ OPPO के अंदर हमें 6.56 इंचिस की HD plus IPS LCD display दी गई है जो की 90 Hz के refresh rate को spot करती है यानि की दोस्तों डिस्पले आपर भाई content watching और gaming दोनों के इसाप से ना Redmi phone की एकदम बढ़िया वाली है क्योंकि full HD plus और super AMOLED पैनल मिल रहा है अच्छी बात है और जो 120 Hz का refresh rate है ना भाई एकदम smoothly वाली gaming आपको करवा देगा लेकिन यार ओपो ने तो यहां पर भाई बेकाय डिस्पले दिये क्योंकि सिरफ HD plus दिया यार बिल्कुल justify नहीं कर रहा भाई surprise point को ना content watching में मजाएगा ना ही gaming में मजाएगा आपको यह मैं आपको पहले ही बता देता हूं और अब बारी आती है दोस्तों operating system की तो यहां पर Redmi का phone out of the box Android 12 के साथ में आते है जो कि MIUI 13 पर based है वहीं दूसरी तरफ Oppo का phone भी out of the box Android 12 के साथ में आते है जो कि Color OS 12.1 पर based है और दोस्तों अब बारी आती है chipset की तो Redmi phone के अंदर हमें Snapdragon 4 Gen 1 5G chipset दिया गये जो कि 6 nanometer technology पर based है वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर हमें Diamond City 810 5G chipset दिया गये जो कि 6 nanometer technology पर based है वैसे तो दोस्तों day to day performing के साथ से यहाँ पर दोने chipset बड़ी हैं लेकिन अगर हमें इन दोनों में से किसी एक को gaming के लिए भी choose करना हो ना भाई तब आप यहाँ पर Redmi की तरफ ही जरूर से जाईए क्योंकि Snapdragon 4 Gen 1 भाई बढ़िया chipset है और अगर हम बात करें हैं एन टूडू स्कोर की तो Redmi phone का आता है 3,80,000 के करीब वहीं दूसरी तरफ OPPO phone का आता है 3,60,000 के करीब और दोस्तों आपको बता दो कि दोनी स्मार्टफोन के अंदर हमें UFS 2.2 वाली स्टोरी दी गई है साथी दोनी स्मार्टफोन यहाँ पर LPDDR 4X RAM को भी स्पोर्ट करते हैं और दोस्तों एक और तरूरी बात अगर आप इन दोनों स्मार्टफोन में से किसी वाले को बाइक करना चाते हैं तो लिंक में नीचे description में दे दूँगा वहाँ से जाकर आप इने बाइक कर सकते हैं और अब बारी आती है दोस्तों back camera setup की तो Redmi के back में में triple camera का setup दिया गया है वहीं दूसरी तरफ OPPO के back में में dual camera का setup दिया गया है और सबसे पहले हम बात करेंगे Redmi की तो इस phone का main camera 48MP का ultrawide camera है 8MP और जो macro camera वो है 2MP का वहीं दूसरी तरफ OPPO phone का main camera 48MP का depth camera है 2MP का बस दोस्तों इन्होंने कोई ultra wide बगेरा भाई हम यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया पैसे बचाएं फुल टू फुल camera setup में यानि कि दोस्तों back camera setup के हिसाब से यहाँ पर redmi का पोन ही winner है अटलीस्ट है इन्होंने ultra wide camera तो दिये भाई अच्छी बात है और अगर मैं बात करूँ यहाँ front camera की तो redmi के front में 13 megapixel का selfie camera दिया गया है वहीं दूसरे तरफ oppo के front में हमें सिरफ 8 megapixel का selfie camera ही दिया गया है यार यहनोंने सारी चीजों में cost cutting करी है यानि कि दोस्तों अगर आपको selfie के इसाब से smartphone लेना ना भाई आप यहाँ पर redmi की तरफ ही जरूर से जाईए और maximum video recording अप दोनी स्मार्टफोन के front और back camera से 1080 pixel तक कर सकते हैं और अगर दोस्तों मैं बात करूँ ना battery department की तो दोनी स्मार्टफोन यहाँ पर 5000 mH की बड़ी battery के साथ में आते हैं तो दोनी स्मार्टफोन यहाँ पर 5G connectivity के साथ में आते हैं जो कि 7 5G band को sport करते हैं दोस्तों यहाँ पर दोनी स्मार्टफोन truly 5G connectivity वाले हैं उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और यहाँ पर हमें 3.5 mm check भी दोनों स्मार्टफोन के अंदर दिया गया है और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोस्तों दोनों स्मार्टफोन की प्राइजिंग की तो आपको बता दूगी Redmi phone के 6 plus 128 GB variant की कीमत है 20,000 पे वहीं दूसरी तरफ OPPO phone के 8 plus 128 GB variant की कीमत है 17,500 पे और अगर मैं यहाँ पर अपना point of view दूना दोस्तों दोनों स्मार्टफोन के लिए तो भाई मेरे recording तो आपको 25 और पे एक्स्ट्रा पे करके यहाँ पर Redmi की तरफ ही जरूर से जाना चाहिए क्योंकि इसमें आपको display भाई content watching प्लस gaming के साब से बढ़िया मिल रही है बढ़िया chipset भी देखने को मिल रहा है तो भाई overall बढ़िया deal तो यहाँ पर Redmi का phone ही बन के सामने आ रहा है लेकिन ओप ओफ सब कुछ तो चलो मानलो बढ़िया दे दिया लेकिन इनों ने जब display ही बे कर सकते हैं साथी smartphone related as interesting comparisons देखने के लिए हमारे चैनल gadgets point का दुरू subscribe कीजिए